So what is the influence of this son preference and girls' right to early education? Gender discrimination has implications for girls' right to early education and learning opportunities. जब हम Son Preference की बात करते हैं, बेटे को तरजीह दी जाएगी लड़के को लड़की पे, तो उसका उसकी तालीम के हक पे भी बड़ा असर पड़ता है। ज़ाहिर है इसको तालीम कम दिलवानी है बच्ची को, या स्कूल में दाखिल करना ही नहीं है। अगर करना है तो बहुत आला तालीम की तरफ नहीं लेके जाना, और अगर आला तालीम की तरफ भी लेके जाना है तो ऐसे इदारों में भेजा जाएगा जहाँ कम फीसें हों बनिस्बत उनके जहाँ पे लड़के जा रहे हैं। Global data doesn't demonstrate significant differences between girls and boys in terms of enrollment in pre-primary school, which is encouraging. हाँ, एक बात तो encouraging है कि पूरी दुनिया के अंदर जो प्री स्कूल के अंदर जिसकी हम ख़ास तौर पे बात कर रहे हैं, एनरोलमेंट में कोई सिग्निफिकेंस डिफरेंस ये नहीं बता रहा कि बच्चों और बच्चियों में से किसको हम ज़्यादा दाखिला दिलवा रहे हैं। वो तकरीबन एक जैसा दाखिला जो है वो प्री स्कूल में बच्चों का हो रहा है। और ये पूरी दुनिया में यूनिसेफ की तरफ से, यूएनओ की तरफ से जो कैंपेन्स हैं और जो लो इनकम कंट्रीज़ हैं उनके ऊपर जो रिस्ट्रिक्शंस या यूँ समझ लें सुजेशंस हैं पॉलिसीज़ की, उनके तहत ये मुमकिन हुआ है। For both girls and boys, enrollment rates in any form of early childhood education are far too low. फिर भी कुछ ऐसे ममालिक हैं जहां बच्चियों की तादाद, स्कूल जाने वाली बच्चियों की तादाद बच्चों के मुकाबले में कम है। हम याद रखिए, ये हम शुरू से प्लान्स स्टडी जो कि छियासठ मुल्कों के ऊपर कंडक्ट की गई और आप इसको अपने हैंड आउट्स में पढ़ेंगे, ये उसके नताइज हैं कि इसमें उन्होंने ये बताया है कि पाकिस्तान में जो गुर्बत की वजह से बहुत से बच्चे और बच्चियां दोनों ही प्री स्कूल में नहीं जा सके। आप सब समझते हैं कि बीस सौ तेईस में हमारा जो लिटरेसी रेट था वो अट्ठावन परसेंट तक था। अभी भी बयालीस फीसद बच्चे स्कूल से बाहर थे उस दौर में। तो अब आने वाले वक्तों में हम उम्मीद कर सकते हैं कि और बच्चे जो हैं वो प्री स्कूल में एंटर होंगे। So girls were also being kept out of early education because even as young as three years of age they were needed at home to look after younger siblings, and because the education of girls was considered to be against family traditions.
अभी भी हमारे यहाँ बहुत से ऐसे इलाके हैं, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, युगांडा में, इंडिया में, बोलीविया में, बहुत से ऐसे ममालिक जिनके ऊपर ये रिसर्च हुई, वो ये बताते हैं कि बच्ची जो है वो अभी छोटी सी ही है, ख्वाह वो तीन या चार साल की ही है, तो अभी से उस बच्ची के बारे में ये समझा जाता है कि वो छोटे बहन भाइयों का ध्यान करेगी या वो माँ के साथ काम कराएगी या किसी भी ऐसे तरीके से उसको रेस्ट्रिक्ट किया जाएगा घर के घर में कि वो स्कूल ना जाए। और दूसरा, इसमें हम आगे आने वाले मॉड्यूल्स में बात करेंगे कि और भी बहुत से ऐसे फैक्टर हैं जिसकी वजह से हम बच्चियों को कम तालीम की तरफ भेजते हैं। इनमें से एक बड़ा फैक्टर तो यही है ना जो इस वक्त हम मेंशन कर रहे हैं कि Son Preference, कि पहली तो यह है कि आपकी प्रेफरेंस ही नहीं है कि बच्ची को आपने स्कूल भेजना है। अगर बेटा होता है तो उसको स्कूल भेजा जाता है और बेटी को कहा जाता है कि वो घर पे रहे, माँ की मदद करे, हाउस कोर्स करे और छोटे छोटे काम। अब ये देखिए सब घरों में ये नहीं है, हम कोई स्वीपिंग स्टेटमेंट नहीं दे रहे, हम ये बता रहे हैं कि there are the cases, हमारे जो ऐसे इलाके हैं जहाँ लोग गुर्बत की लाइन से नीचे सफ़र कर रहे हैं, ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और जो हमारे दूर दराज के इलाके हैं, कुछ हमारे ऐसे सूबे हैं जहाँ पे अभी तक स्कूल जो हैं वो घरों के नज़दीक नहीं हैं और उनकी तादाद भी काफ़ी नहीं है, तो फिर वहाँ पे ये कल्चर रिवाज पकड़ गया है कि अगर बच्ची को तालीम नहीं भी देंगे तो इसका कोई ख़ास असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसको बड़े होके भी तो घर के काम ही करने हैं, हाउस कोर्स ही करने हैं, इसलिए अगर उसकी तालीम पे वक्त और पैसा ना लगाया जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता।